हेलो एवरीवन, आज हमने दूध की छाली से बना घी की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो हमने 10 से 12 दिन के छाली को फ्रीज़र में जमा करके रखी थी। अब इसे बनाने से पाँच सात मिनट पहले निकाल कर एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लूँगी और इसे पाँच मिनट के अंदर हाथों के मदद से मलाई से मक्खन बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिए। हमने हाथों से इस तरह से घुमाते हुए फेंटेंगे गोल गोल और कुछ देर में ये लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। इसके बाद धीरे धीरे ये दानेदार होना शुरू हो जाएगा। तो देखिए आप लोग देख सकते हैं ये दानेदार हो गया है। अब इसे तब तक फेंटेंगे जब तक इसमें से मट्ठा बाहर ना आ जाए और मक्खन। तो देखिए अब ये धीरे धीरे मट्ठा बाहर होना शुरू हो गया है। कुछ देर में ये मट्ठा अलग और मक्खन अलग हो जाएगा। तो देखिए आप लोग देख सकते हैं मट्ठा अलग हो गया है और ये मक्खन अलग। तब इसमें पानी ऐड करेंगे। तो हमने इसमें चील पानी ऐड किए हैं और सारे मक्खन को इकट्ठा कर लेंगे। तो देखिए आप लोग देख सकते हैं कितने आसान तरीके से मक्खन बनाकर तैयार कर लिए हूँ। ना कोई मशीन, ना कोई ग्राइंडर, सिर्फ पाँच मिनट के अंदर हाथों के मदद से मक्खन बनाकर तैयार कर ली हूँ। अब इसे चील पानी से धोकर एक उसी बाउल में ट्रांसफ़र कर ली। अब इसे गैस ऑन करके गैस के ऊपर गमले को रख दूँगी। अब देखिए मक्खन पिघलना शुरू हो गया है। अब धीरे धीरे घी बनना शुरू हो जाएगा। तो देखिए आप लोग देख सकते हैं घी भी बनना शुरू हो गया है। मेरा घी बनकर तैयार हो गया है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो देखिए ठंडा होने के बाद कितने फ्रेश घी बनकर तैयार हुए हैं।
देखिए, आप लोग देख सकते हैं। अब इसे एक बॉल में छन्नी के मदद से छान लेंगे। फ्रेंड्स, अगर ये मेरी आसान सी विधि तो देखिए फ्रेंड्स, ना कोई mixer, ना कोई machine, ना कोई झंझट, सिर्फ पाँच मिनट के अंदर हाथों के मदद से dudh ke chhale se ghi बनकर तैयार हो गया। तो फ्रेंड्स, ये मेरी आसान सी विधि पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।